आहाहा का मस्त महक रहा है एकदम लजीज यह देखिये दीदी, आमको तो आपका शीष्टर इनलो का चाल चालन बिल्कुल खीक नहीं लगा भला ऐसे किसी को भूद बन के ड़ाया जाता है कि? हा रुणजुम, इकाम तो उसने सहीए में बड़ी बुरा किया था उस दिन हम तो इतना डर गए थे कि हमको तो हाटक टैक आते आते रह गया था एक तो चार किलो मेक अप ठोप के रखती मैं उसके उपर भी पता नहीं किस चीज को घामांध है उसको इकाम मा खाना बना रही है यह दिन देखने को रह गया था बहू के होते वे भी सास खाना बना रही है इलू भुआ आपका तो मेक अप हो गया अब तो आप और भी सुन्दर लग रही हो अरे वार इच्चा मेक अप तो बहुत ही अच्छा किया है तुमने मेरा लेकिन एक चीज की कमी लग रही है बीबी कमी? किस चीज का कमी? ओहो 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 यह तो यहां बैट के पंचाइता लडा रही है गपा न लड़ा है तो का आपकी तरह काम पे जाएं अच्छा घर का काम तो तुमसे हो नहीं पा रहा है तुम बाहर का काम करने का सोच रही हो हम यहां बैट के बती आ रहे हैं तो इसका मतलब ही नहीं कि हम घर का कुछ काम नहीं करे हैं हम घर का सारा काम निप्टा के तब यहां बैट के बती आ रहे हैं और खाना उट तो तुम मां से बनवा रही हो ओडी बाबा लेकिन खाना तो आमने और अमर दीदी ने कब कही बना लिया सुबा सुबा ही हाँ खाना भी हमने बना लिया है और आपकी माता जी खाना बनाने रसोई में नहीं घुसी होंगी अच्छा हमको लेट हो रहा है में आफिस जाते हैं की दीदी जीजा जी भी ना जो बूढ़िया का भी खोद उठके एगलास पानी नहीं पीशबता है वो बूढ़िया भला कीचन में गुस के खाना बनाएगी रुको हम देख क्या आते हैं कागुन बगार रही है मरी सोने की म मुर्ती उर्फ हमरी सासुमा इलो मस्त पकोड़ा वाला कड़ी भी हो गया माजी का बात है इतना सालों के बाद आज आप कुकिंग कर रही है हमरी लाडली बेटी जो आई है ना उसके लिए पसंदीदा उसका खाना बना रहे हैं हमको बता देते आत हम बना देते कड़ी पक कोड़ा खामखा अपने इतना तकलिप उठाया हमको टांठ भी सुनाया तो मेरे हाथ हमें उस्वाद कहां तुम तो उल्टा गुन भी बघार देती हो एही लिए हम खुद ही बना लियो उसका पसंदीदा खाना तुमको नहीं बोले हम कहना एकनम परफेक्ट काम जो करते है कि तो होगया कहां लिकर जारी यहां हमार कमरा में ले जा रहे हैं अरे तो यहां पड़े पड़े सड़ धोड़ी जाएगा हूँब秦स और जबान है वहाद झाना लंबा जुबान है अगर जुबान ते तुम्हें रेंग्टरिंगत उथा कि आप गार्ली ब्रेड खा लिय तो इसमें सतक्कम पर जाएगा ने ये वाले लिप्स्टिक का शेड बहुत ही अच्छा लग रहा है और ये मेरे कलर के उप़र भी अच्छा लगेगा लेकिन बुआ ये लिप्स्टिक तो रुणजून मौसिकी है हमारी मानियत आप इस लिप्स्टिक को भाई रग दीजी काई से के रुणजून मौसिक अपना मेकप किसी को हाथ भी नहीं लगाने देती है ऐसा क्या है इसके मेकप में एक्टम चीप क्वालिटी का तो है वो तो मुझे इसका शेड अच्छा लगा तो मैंने उठा लिया को बोलते हैं ओरी बाबा हमको शामा कीजेगा दीदी आमने चीजी की जागा चीजी सुन लिया ऐसे तो कभी उठके गिलस पानी नहीं ले पाती है और हमरे ही खाना को चाट चाट के रोज खाती है और आज हमरे ही खाना के पुराई कर रही थी लेकिन दीदी आपकी मौधर बोस्ते कि अिन लोग्ति क्या बना रही थी दो कुछ आटा रुडिकमन है जो भी है देखें दीदी इसमने आंपका तो क्या रहती देखें आम आर गर पे हर दिन गार्लिक ब्रेड पीजा और बर्गर साब कुछ अब देखिए पैसा ही इतना खाता मी नहीं होता है पैसा तो आपने घर में रहने का इधर नहीं आने का चलो रूजुन तुम खाना खालो दाल चावल बनाए हैं हम हाथ दी चाव लिए ओरी बाबा आमर मेकप लगा रही है लो जिस चीज का डर था वही हो गया देख लिया रूजुन मौसी में हाथ लगाई तो रियूँ खा थोड़ी रियूँ याई होता है जब कोई दूसरे का मेकप लगाता है पहले तो जाके धो अपनी शका चार किलो तो मेकप लेके गूंती है कार जुन रहने दोना का एक लिपस्टिक के लिए लड़ रही हो नई भावी रहने दीजिए एक तो वैसे भी इसका मेकप इता चीप क्वालिटी का उसके बाद भी ऐसे चिलारीय मेरे उपपर आकर एक धोड़ा सी रिपस्टिक क्या लगा ली मैंने इता चिलारीय जब से म इता तोलनी दीदी का घर है तुम्हारा घर नई एक तो इतना सड़ावा तो इतनी बड़ी तो माधसं से बड़ी तो बिंदी चिपका क्या यह लग रहze मुआ अरे बुआ यह क्या किया लों किसी बार में जो बोल दिया आवार बिंदी पर नहीं चाना ऑह सुभ 내가 शूरू जुनाई से कोई नाराज होता है का? नई दीदी, अब अम और नहीं सुन सकता, अब अम जा रहा है घर छोड़के अरे बेटा, बाहर जाने करास्ता उस तरफ है, उस तरफ नहीं का हुआ, कहां जा रही हो? आबर घर जा रहा है आम काहें अईसा का हो गया कि तुम्हें एकदम सपने घर जा रही हो? उस असुर जी, रुणजुनका और अश्वर्य कलड़ाई हो गया कि लिप्स्टिक के उपर ए? कुछ भी पच्टा नहीं है इसकी प्लेट में अईसे भला कोई घर छोड़के जाता है का? घर में सारे लोग होते हैं, तब कहीं जाके घर छोड़ा भरा भरा लगता है, घर में छोड़ा खुशी होता है ऐसे छुट छुटे बात पर लड़ा नहीं जाता है। चलो माफ मंग एक दूसरे से दोनो शोमा हमने दुन्नों लोगो को बोला था सॉरी ये हुआना बात चलो अब ऐसे नाराज नहीं हुआ जाता है